नमस्कार बच्चों, आज हम कक्षा दस एक्सरसाइज सात पॉइंट दो प्रश्न नंबर नौ करने जा रहे हैं। प्रश्न है, बिंदुओं ए जिसके निर्देशांक है माइनस दो कोमा दो और बी जिसके निर्देशांक है दो कोमा आठ, इन दोनों बिंदुओं को जोड़ने वाले रेखाखंड ए बी को चार बराबर भागों में विभाजित करने वाले बिंदुओं के निर्देशांक ज्ञात कीजिए। बच्चों, ऐसा हम पहले भी एक प्रश्न हमने किया था जिसमें समत्रिभाजित किया था, तीन बराबर भागों में हमने बांटा था। तो मान लीजिए ये हमारे पास एक रेखाखंड है ए बी, ठीक है बच्चों। अब बच्चों ध्यान से देखिएगा, मान लीजिए ये इसका केंद्र बिंदु होगा P और इस तरफ इन ए और P का भी एक मध्य बिंदु होगा जिसका नाम हम रख देते हैं K, और P और B का भी एक मध्य बिंदु होगा जिसका नाम हम रख देते हैं L। तो हम ये मानते हैं कि जितना ए के है उतना ही के पी है, जितना ही पी एल है उतना ही एल बी है, यानी इन्होंने इसे एक, दो, तीन और चार, चार बराबर भागों में बांटा है। तो हमें के पी एल इन तीनों के ही हमें निर्देशांक निकालने होंगे। ठीक है बच्चों, तो सबसे पहले देखिए ए के निर्देशांक हैं माइनस दो कोमा दो और इधर बी के निर्देशांक हैं दो कोमा आठ। अब यदि बच्चों ये चारों बराबर हैं, ए के, के पी, पी एल, एल बी, ये चारों भाग बराबर हैं, इसका मतलब इनका आपस में अनुपात कितना होगा, एक, एक, एक और एक। ये एक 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 का मतलब क्या है, चारों ही आपस में बराबर हैं। ठीक है, सबसे पहले अब हम के के निर्देशांक निकालते हैं, फिर पी के निकालेंगे, फिर एल के निकालेंगे। ठीक है बच्चों, ध्यान से समझना बच्चों, बहुत आराम से मैं धीरे धीरे आपको समझाऊंगा। बच्चों के के निर्देशांक के लिए आप मान के देखिए कि के से इधर कितने भाग हैं, एक, के से इधर कितने भाग हैं बराबर एक, दो, तीन, है ना। एक बराबर एक के बिंदु के लिए एक भाग इधर, एक, दो, तीन भाग इधर, इसका मतलब M one ratio M two हो जाएगा एक रेशियो तीन। ठीक है बच्चों, तो हम लिखेंगे बिंदु के के निर्देशांक।
विभाजन सूत्र के अनुसार एम वन जो कि है one into X two, X two है दो, plus M two, M two होगा एक दो तीन भाग इधर है, तीन into X one, X one कितना है देखो माइनस दो बटा दो, वन के एम वन है वन प्लस एम टू कितना है तीन भाग उधर है, कोमा। इसी प्रकार से y के निर्देशांक M one into Y two, Y two है आठ, plus M two, M two है एक दो तीन into Y one, Y one है दो बटा M one plus M two. इसे हमें हल करना है। तो देखिए दो एकम दो प्लस इंटू माइनस माइनस तीन दूनी छः बटा तीन और एक हो गया चार, कोमा आठ एकम आठ प्लस तीन दूनी छः बटा तीन और एक चार। इसे हम आगे हल करते हैं। देखिए प्लस माइनस माइनस छः में से दो गया चार, साथ में साइन बड़ी रकम का माइनस बटा चार, कोमा आठ प्लस छः होता है चौदह बटा चार। अब देखिए बच्चों ये चार से तो चार कट गया, बाकी रह गया माइनस वन। ये चार है, ये चौदह, ये दोनों दो के पहाड़े में कटेंगे, दो दूनी चार और दो सत्ते चौदह, दो के पहाड़े में कट गए, तो ऊपर बचा है सात, नीचे बचा है दो। इस प्रकार से ये हमारे पास आ गए बिंदु के के निर्देशांक। ठीक है बच्चों, अभी हमने निकाले हैं सिर्फ बिंदु के के निर्देशांक। अब बच्चों हम निकालते हैं बिंदु P के निर्देशांक। अब मैं यहाँ पर एक अलग कलर यूज कर रहा हूँ ताकि आपको दोनों ही भाग अलग से दिखें। अब बच्चों P बिंदु के लिए देखिए, इधर दो बराबर भाग हो गए, एक और दो, ये भी भाग बराबर है, ये भी भाग बराबर है, और इधर भी बराबर भाग हो गए एक और दो, दो भाग इधर दो भाग इधर, यानी दो बराबर भाग इधर दो बराबर भाग इधर, यानी दो बटा दो, दो बटा दो का मतलब एक बटा एक। ठीक है, या आप चाहे तो दो बटा दो ही ले लो। चलो इधर भी दो और दो, दो भाग, इधर भी दो और दो, यानी दो भाग। तो एम वन आ गया दो और एम टू आ गया दो। फिर से हम विभाजन सूत्र का प्रयोग करेंगे।
दो M one into X two वो की है दो, प्लस एम टू है दो, आप एक लेते तब भी हो जाता, लेकिन मैं आपको इजी करा रहा हूँ। एम टू है दो, दो भाग इधर है ना, पी बिंदु से दो भाग इधर है, into X two, X two कितना है देखो, माइनस दो, M X one sorry X one है माइनस दो, बटा M one plus M two, दो भाग इधर दो भाग इधर, यानी कि दो प्लस दो, कोमा। इसी प्रकार से इसके वाई निर्देशांक, एम वन है दो into Y two, Y two है आठ, प्लस एम टू है दो into Y one, Y one है दो, बटा दो भाग इधर से दो भाग इधर थे, M one plus M two यानी कि दो प्लस दो। अब बच्चों हम इसे हल करेंगे, ठीक है। आइए, दो दूनी चार प्लस दो इंटू दो चार plus into minus minus, sorry ये यहाँ पे माइनस हो जाएगा क्योंकि प्लस इंटू माइनस माइनस है, दो दूनी हो जाएगा चार बटा नीचे आ गया दो प्लस दो चार, कोमा दो आठे सोलह प्लस दो दूनी चार बटा दो प्लस दो चार। इसे हम हल करेंगे, देखिए ध्यान से, चार में से चार माइनस किया जीरो, तो ये आ गया जीरो बटा चार कोमा सोलह प्लस चार होता है बीस, बीस बटे चार। इसे हम हल करेंगे बच्चों आगे। देखिए ज़ीरो को चार से भाग करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, किसी भी नंबर को चार, ज़ीरो को किसी भी नंबर से भाग करेंगे तो उत्तर आएगा ज़ीरो कोमा बीस को चार से भाग करो, चार से बीस कट जाएगा, चार एकम चार, चार पाँचे बीस, तो ये आ गया पाँच को एक से भाग किया पाँच। इसका मतलब बिंदु P के निर्देशांक आ गए ज़ीरो कोमा पाँच। ठीक है बच्चों, तो अभी हमने K बिंदु के और P बिंदु के निर्देशांक निकाले। अब कौन सा बिंदु रह गया, L, L रह गया ना। अब हम L बिंदु के भी निर्देशांक निकालेंगे, देखिए कैसे। अब मैं इसे भी एक अलग कलर से करने की कोशिश करता हूँ ताकि आपको तीनों ही कलर्स अलग दिखेंगे, तो आपको दिखेगा ये के बिंदु वाला काम था, ये के बी, पी बिंदु वाला काम था और तीसरा एल बिंदु वाला काम।
बिंदु एल के निर्देशांक बराबर। एल बिंदु के लिए बच्चों देखिए एक भाग, दो भाग, तीन भाग, तीन भाग इधर हो गए, एक भाग इधर हो गया, यानी एम वन एम टू हो जाएगा, एम वन होगा तीन, एम टू होगा वन। ठीक है बच्चों, ठीक है ना, तीन भाग इधर हैं, एक दो और तीन भाग इधर हैं एल बिंदु से, तो एम वन हो जाएगा, ये रेशियो हो जाएगी तीन और इधर बच जाएगा वन, थ्री रेशियो वन हो जाएगा M one ratio M two. तो एम वन विभाजन सूत्र फिर से M one into M one तीन into X two, X two कितना है बेटा दो, प्लस एम टू है वन, एम टू है one into X one, X one है माइनस दो, ये तो आप कर चुके हो पहले, बटा M one plus M two, M one है तीन और एम टू है एक, तीन प्लस एक। इसी प्रकार से वाई निर्देशांक निकालेंगे, एम वन तीन into Y two, Y two है बेटा आठ, plus M two, M two है वन। ये आप वीडियो रोक के ना मुझसे आगे आगे खुद सवाल सॉल्व करके फिर देख सकते हो कि आपने सही किया या नहीं किया वीडियो चला के बाद में। M two one into Y one, Y one है दो, बटा M one plus M two जो कि है तीन प्लस एक। अब हम इसको हल करेंगे तो हमें एल के निर्देशांक मिल जाएंगे। देखिए तीन दूनी छः प्लस इंटू माइनस माइनस दो एकम दो बटा तीन प्लस एक चार कॉमा तीन आठे चौबीस प्लस दो एकम दो बटा तीन प्लस एक चार। इसे हम आगे हल करते हैं। छः माइनस दो होता है चार बटा नीचे भी है चार कॉमा चौबीस प्लस दो होता है छब्बीस बटा चार। इसे हम हल करेंगे। इसे हल करने के लिए देखिए जो कटता है काट दीजिए, चार से चार कट जाएगा तो बाकी बच जाएगा एक। चार और छब्बीस दो के पहाड़े में कट जाएंगे, दो दूनी चार और तेरह दूनी छब्बीस, तो ऊपर आ गया तेरह और नीचे आ गया दो।
इस प्रकार से ये L के निर्देशांक आ गए। तो देखा आपने, प्रश्न बहुत आसान था। A और B दो बिंदु हैं, इनको चार बराबर भागों में बांटा, K, P और L से। ठीक है बच्चों, तो चारों का जो आपस में अनुपात होगा वो वन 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 होगा। K बिंदु के लिए इधर एक भाग है, उधर तीन। P बिंदु के लिए इधर भी दो भाग है, इधर भी दो, तो अनुपात होगा दो रेशियो दो। L भाग के लिए तीन भाग इधर है, एक भाग इधर है, इसलिए अनुपात होगा तीन रेशियो एक। तो इस प्रकार से हमने बिंदु K के निर्देशांक, बिंदु P के निर्देशांक और बिंदु L के निर्देशांक निकाले हैं। आशा करता हूँ इस वीडियो के माध्यम से आपको यह प्रश्न अच्छे से समझ आया होगा। इस प्रश्नावली के बाकी प्रश्नों को समझने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके वहाँ पर बाकी वीडियोस देख सकते हैं और बाकी प्रश्नों को समझ सकते हैं। धन्यवाद।